हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे किचन में। आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं सुपर सॉफ्ट और यमी sponge cake की रेसिपी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं।
सुपर सॉफ्ट sponge cake बनाने के लिए यहाँ पर हमने ले लिया है एक बड़ा बोल और इस पे हमने सेट कर ली है एक स्ट्रेनर। साथ ही साथ मैंने यहाँ पर ले ली है 1 कप Maida. मैंने यहाँ पर सारे मेजरमेंट्स 250 ml cup के थ्रू करे हैं, तो आप कोई भी एक कप सेट कर लें और उसी के अकॉर्डिंग अपने सारे मेजरमेंट्स कर सकते हैं। तो सबसे पहले Maida को ऐड कर लेते हैं। अब मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ 1/4 कप सूजी या रवा। ये बिल्कुल फाइन वाली सूजी है। अगर आपके पास मोटी सूजी अवेलेबल है तो आप उसको मिक्सर जार में थोड़ा सा ग्राइंड करने के बाद ही यहाँ पर ऐड करें। 1 cup powdered sugar. Normal sugar को मैंने ग्राइंडिंग जार में डाल के अच्छे तरीके से ग्राइंड कर लिया है और इसका फाइन पाउडर बना के रेडी कर लिया है। साथ ही साथ मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ one plus one fourth teaspoon baking powder और 1/4 टीस्पून बेकिंग सोडा। तो चलिए सारे ड्राई Ingredients को फटाफट से छान लेते हैं। सारे ड्राई Ingredients को हमने यहाँ पर छान लिया है। तो अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ 1/4 कप कुकिंग Oil. यहाँ पर आप कोई सा भी कुकिंग Oil यूज़ कर सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा तेज़ स्मेल वाला कुकिंग Oil आप cake बनाने के लिए यूज़ ना करें। साथ ही साथ मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ 4 से 5 ड्रॉप्स वनीला एसेंस की। तो एक बार सारी चीज़ों को हम थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है 1 कप फ्रेश Curd या Dahi. ये Dahi बिल्कुल रूम टेम्परेचर पे है। ध्यान रहे cake बनाने के लिए कभी भी खट्टे Dahi का यूज़ ना करें। तो थोड़ा-थोड़ा सा Dahi हम ऐड करते जाएंगे और एक स्मूथ बैटर बना के हम तैयार कर लेंगे। अगर आपके पास ज़्यादा गाढ़ा Dahi अवेलेबल है तो उसे फेंटने के बाद ही यूज़ करें, और अगर आप पतले Dahi का यूज़ कर रहे हैं तो उसको आप डायरेक्ट भी ऐड कर सकते हैं बिना फेंटे। तो ये देखिए हमारा cake के लिए बैटर बनके बिल्कुल तैयार है। ये हमारे बैटर की बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। हमें इससे ना ही पतला चाहिए ना ही थिक बैटर चाहिए, और क्योंकि हमने इसमें सूजी ऐड करी है तो अभी हमारा थोड़ा सा बैटर फूलेगा भी। अगर आपके बैटर की ये कंसिस्टेंसी नहीं आई है या आपका बैटर थोड़ा हार्ड है तो आप थोड़ा सा मिल्क यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे मिल्क बिल्कुल रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए और बैटर को बहुत ज़्यादा पतला ना करें, यही इसकी कंसिस्टेंसी रहनी चाहिए। और लास्ट में मैं बैटर में ऐड कर रही हूँ थोड़ी सी कलरफुल बॉल्स। ये पूरी तरीके से ऑप्शनल है, अगर आपके पास अवेलेबल है तो आप इसको ऐड करें, नहीं तो आप इसको अवॉइड कर सकते हैं। तो मिक्स कर देते हैं फटाफट से। हमारा cake का बैटर बनके बिल्कुल तैयार है और क्योंकि आज हम cake को इस कंटेनर में बेक करने वाले हैं तो कंटेनर को हमें चारों साइड से Oil से अच्छे तरीके से ग्रीस करना होगा ताकि हमारा cake इसमें चिपके ना। तो मैंने इस कंटेनर को ऑलरेडी ग्रीस करके रखा हुआ है। तो चलिए फटाफट से बैटर को कंटेनर में ट्रांसफ़र कर लेते हैं।
तो ये लीजिए, बैटर को हमने कंटेनर में फिल कर लिया और आप देख ही सकते हैं कि हमारे कंटेनर में ऊपर तकरीबन एक इंच का स्पेस बचा हुआ है। तो जब भी आप cake को बेक करें, कोई ना कोई ऐसे ही बर्तन का यूज़ करें जिसमें ऊपर स्पेस बच जाए बैटर ऐड करने के बाद, क्योंकि cake फूलता है तो उसको फूलने के लिए भी स्पेस चाहिए। तो थोड़ा सा हम इसको इस तरीके से टैप कर लेते हैं ताकि एयर बबल्स रिमूव हो जाए और थोड़ी सी शुगर बॉल्स डाल के हम इसको ऊपर से भी डेकोरेट कर लेते हैं। तो हमारा बैटर बिल्कुल रेडी है। तो चलिए फटाफट से इसको बेक कर लेते हैं। क्योंकि आज हम इस sponge cake को कढ़ाई में बनाने वाले हैं तो यहाँ पर मैंने गैस का फ्लेम ऑन कर लिया है। गैस पे रख लिया है कढ़ाई। कढ़ाई में मैंने एक लेयर बिछाई है नमक की, उसके ऊपर रखा है मैंने वायर स्टैंड और कढ़ाई को ऑलरेडी मैंने 10 मिनट पहले ही प्री हीटिंग के लिए लगा दिया था। तो हमारी कढ़ाई प्री हीट हो चुकी है। तो चलिए cake टिन को इसमें सेट कर देते हैं। तो cake टिन को हमने कढ़ाई में सेट कर दिया। तो कढ़ाई को अब हम कर देते हैं कवर। गैस का फ्लेम हम कर देंगे लो और लो फ्लेम पे हम cake को तकरीबन 50 टू 55 मिनट्स के लिए बेक कर लेते हैं। हमारे cake को बेक होते हुए तकरीबन 50 मिनट्स हो चुके हैं तो एक बार खोल के चेक कर लेते हैं। एक टूथपिक की हेल्प से हम अपने cake को चेक कर लेते हैं और ये देखिए हमारी टूथपिक बिल्कुल क्लीन आ रही है। इसका मतलब हमारा cake बिल्कुल परफेक्टली बेक हो चुका है। तो गैस का फ्लेम हम कर देते हैं ऑफ और अपने cake को हम निकाल लेते हैं कढ़ाई में से बाहर। कढ़ाई में से cake को निकालने के बाद हमने इसको पूरी तरीके से ठंडा कर लिया है। आप देख ही सकते हैं कि हमारे cake ने एजेस को खुद ब खुद छोड़ दिया है। तो चलिए अब हम इसको डीमोल्ड कर लेते हैं। जब तक cake पूरी तरीके से ठंडा ना हो जाए तब तक उसको डीमोल्ड ना करें, नहीं तो आपका cake टूट जाएगा। तो सबसे पहले हम एक नाइफ़ की हेल्प से इसके कॉर्नर्स को थोड़ा सा स्क्रैच कर लेते हैं ताकि ये आसानी से निकल आए। और अब एक प्लेट पे हम इसको निकाल लेते हैं। हल्का सा हम कंटेनर की बैक पे टैप कर देते हैं ताकि हमारा cake आसानी से निकल आए। तो हमारा सुपर सॉफ्ट sponge cake बनके बिल्कुल तैयार है। तो चलिए फटाफट से मैं आपको इसको कट करके इसका स्पॉन्ज दिखाती हूँ। तो ये लीजिए हमारा सुपर सॉफ्ट sponge cake बनके बिल्कुल तैयार है। इसके स्पॉन्ज को देखने से ही आपको पता चल गया होगा कि ये कितना स्पॉन्जी बनके तैयार हुआ है। खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है। देखिए कितना जालीदार cake हमारा बनके तैयार हुआ है। तो आप भी ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई करें और अपने एक्सपीरियंसेस मेरे साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।